तो टेस्ट पेपर में जो हमने दिया था क्वेश्चन, चलिए उसको समझते हैं। सबसे पहला आपका यहाँ आता है, वो आता है remove all formula in same area. इसके अंदर फॉर्मूले लगे हैं, इसको रिमूव करना है इसी एरिया में। तो मैंने आपको बताया था पेस्ट स्पेशल, इसको कॉपी करना है इसी के ऊपर पेस्ट स्पेशल में आपके पास वैल्यू होता है, तो इसी को कॉपी करके इसके ऊपर पेस्ट वैल्यू कर दीजिए तो सारे के सारे फॉर्मूला रिमूव हो जाएंगे। सेकेंड क्वेश्चन था कि एवरी नंबर को 70 से डिवाइड करना है, हर नंबर को 70 से डिवाइड करना है। तो हमने 70 को कॉपी किया और इस पूरे एरिया को सिलेक्ट किया, राइट क्लिक किया और पेस्ट स्पेशल और यहाँ पे हमने कर दिया डिवाइड। तो हर नंबर डिवाइड हो गया एंड परसेंटेज पे लगाएंगे तो परसेंटेज हो जाएगा क्योंकि अचीव परसेंट निकालना था। क्वेश्चन नंबर थ्री में मुझे इस तरह का चाहिए था, तो हमने इसको सिलेक्ट किया, राइट क्लिक किया, फॉर्मेट सेल पे गए और यहाँ कस्टम पे आए और हमने चार जीरो दिया स्पेस, और यहाँ पे इन्वर्टर कॉमा लगाने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे एक्स सपोर्ट करता है डायरेक्ट इन्वर्टर कॉमा के लिए। फिर one two three four, four time हमने जीरो दे दिया। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका नंबर जैसा चाहिए था उसी तरह से हो गया। देन क्वेश्चन नंबर फोर में आते हैं कि मुझे इसको पासवर्ड रिमूव करना है, तो इसके लिए भी हम कस्टम फॉर्मेट में जाएंगे और यहाँ अगर मान लीजिए कि मैंने दो बार स्टार दे दिया तो एक नंबर को क्या करेगा, स्टार में कन्वर्ट करेगा। तो सेमी कॉलन, फिर दो बार स्टार, फिर सेमी कॉलन, फिर दो बार स्टार, फिर सेमी कॉलन, फिर दो बार स्टार। तो सेमी कॉलन से सेपरेट किया क्योंकि पहला जो होता है वो पॉजिटिव के लिए होता है, दूसरा नेगेटिव के लिए, और तीसरा जो होता है आपका जीरो के लिए, चौथा होता है आपका करैक्टर्स के लिए। तो ये देखिए इस तरह से शो करेगा। क्वेश्चन नंबर हम फोर में आते हैं, क्वेश्चन फाइव, सॉरी फाइव। इसमें क्या है कि सेकेंड डुप्लीकेट को हाईलाइट कर, हाँ ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड था, मुझे लगा कि आप लोग नहीं बना पाएंगे। क्यों? क्योंकि आप, आप मेजरली जानते हैं हाईलाइट डुप्लीकेट, जो कि यहाँ हाईलाइट होता है डुप्लीकेट वैल्यू। तो प्रॉब्लम ये होता है कि ये दोनों वैल्यू को हाईलाइट करता है। इसके लिए हमें फॉर्मूला को समझना होगा। जी हाँ, एक काउंट फॉर्मूला लगाना होगा और ए टू से A two comma A two करना होगा और पहले वाले ए टू को फ्रीज करना होगा। देन इसको नीचे ड्रैग कीजिएगा तो क्या होगा, ये one seventy, two seventy, three seventy, हर नंबर को एक सीक्वेंस दे देगा।
ए टू सी टू को फ्रीज किया।
यहाँ काउंट इफ लगाया, ए टू से ए टू रेंज दिया और हमने काउंट भी ए टू को किया, पहले वाले ए टू को फ्रीज कर दिया। अब आगे फॉर्मूले क्लास में इसको डिटेल में समझेंगे सर।
तो फ्रीज कैसे करा?
अब इसी फॉर्मूले को लिया मैंने कंडीशन फॉर्मेटिंग के न्यू रूल्स के यूज फॉर्मूला में आके फॉर्मूला अप्लाई कर दिया और इसने बोला ग्रेटर देन वन, एक से ज्यादा होने पे हाईलाइट करें। फिर फॉर्मेट में आया, फिल पे गया और यहाँ पे अपनी कलर अप्लाई कर दी, जो भी कलर हो हम यहाँ पे अप्लाई कर दिया, देन ओके। फिर यहाँ पे फॉर्मेट पेंटर से नीचे की तरफ हम पेंट कर दिए, तो आप देखेंगे कि पहला सेवेंटी हाईलाइट नहीं है बट दूसरा सेवेंटी हाईलाइट। इसके लिए आपको काउंट इफ का फॉर्मूला लगाना होगा। फिलहाल आप काउंट इफ का फॉर्मूला जैसा वैसा समझ लीजिए, आगे हम फॉर्मूला समझाएंगे तो इसको डिटेल में समझा देंगे तो समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स में हम सबसे पहले तो प्रॉफिट मुझे कैलकुलेट करना है। इन द मैथमेटिक्स प्रॉफिट होता है कि sell minus buy divide by buy. अब इसके ऊपर अगर हम परसेंटेज लगा दें तो ये ट्वेंटी परसेंट दिख गया। अब इस पे मैं अप और डाउन का ये लगाऊंगा आइकन, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि माइनस, मान लीजिए कि अगर हमने 45 में सेल किया तो माइनस टेन हुआ, लेकिन माइनस टेन में तो ऊपर ही दिख रहा है। तो कंडीशन कस्टम फॉर्मेटिंग के मैनेज रूल्स में जाना है, इस पर डबल क्लिक करना है। सबसे पहले इसको परसेंट को नंबर में कन्वर्ट करना है और यहाँ जीरो से बड़ा और जीरो से छोटा और कुछ नहीं, खास नहीं करना। जीरो से बड़ा होने पे ए आएगा, जीरो से छोटा होने पे डाउन वाला आएगा, क्योंकि माइनस तो जीरो से छोटा होता है। और जैसे अप्लाई करेंगे देखिए डाउन हो गया। तो अगर प्रॉफिट हुआ तो अप आएगा और लॉस हुआ तो डाउन आएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन में बात करते हैं कि मुझे हर तीन रो के बाद इसमें ब्लैंक रो इंसर्ट करना है। ये चीज शॉर्ट में आपको पढ़ाया था। मैं यहाँ पे एक सीरियल नंबर लूंगा और यहाँ पे वन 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 तीन बार वन लिख दिया, फिर इक्वल करके पहले वाले वन में प्लस वन कर देता हूं और नीचे की तरफ ड्रैग कर देता हूं। इससे क्या हुआ कि हर नंबर तीन बार रिपीट हो गया।
कैसे हुआ रिपीट? तो ये देखिए एफ टू प्लस वन, तो यहाँ पे वन टू आया, प्लस टू प्लस टू, दिख रहा है आपको? फिर यहाँ पे टू में प्लस वन हो गया। अब मैं एक करूंगा कि पांच तक है, फिर नीचे one two three four five, एक मैनुअल सिंगल टाइम रख दूंगा। अब मुझे इसका अकॉर्डिंग सॉर्ट करना है, तो जब सॉर्ट होगा सीरियल नंबर अकॉर्डिंग तो वन और वन इकट्ठा होगा, ये तीन वन के बाद नीचे वन आ जाएगा। और कभी भी सॉर्ट जो है सिर्फ नहीं होता है, वो अपने साथ पूरा का पूरा रो लेके जाता है, तो ये ब्लैंक रो लेके जाएगा। चलिए करके देखते हैं। सॉर्ट, कस्टम सॉर्ट और यहाँ पे सीरियल नंबर एंड हमने ओके कर दिया। अब इसको यहाँ पे हम डिलीट करते हैं। अब यहाँ पे है कि मुझे इसमें जो है Q1 टोटल का टाइटल देना है, तो सिलेक्ट कर लिया और यहाँ फाइंड एंड रिप्लेस में होता है गो टू स्पेशल, इसमें हम ब्लैंक को क्लिक कर दिए, सिर्फ ब्लैंक सेलेक्ट होगा। अब यहाँ पे Q1 टोटल करके कंट्रोल एंटर प्रेस कर दिया और बोल्ड भी कर दीजिए। अब मुझे इस सब में सम अप्लाई करना है, तो इस सबको लिया और नीचे तक सिलेक्ट कर लिया। सेम जाएंगे हम फाइंड एंड सिलेक्ट के गो टू स्पेशल, ब्लैंक को सिलेक्ट करेंगे, इक्वल सम लगाएंगे ऊपर की तरफ, ब्रैकेट क्लोज करेंगे और नॉर्मल एंटर नहीं मारेंगे, कंट्रोल एंटर मारेंगे और फिर इसको बोल्ड कर दीजिए। तो देखिए अप्लाई हो गया। ये चीज मैंने आपको करके दिखाया था, लेकिन हमने कॉलम वाइज करके दिखाया दिखाया था। क्वेश्चन नंबर एट का है कि copy the data and paste here. तो ये भी मैं बता चुका हूं कि इसमें क्या है कि जो हिडन रहेगा कॉपी पेस्ट नहीं करना है। तो सिलेक्शन करने के बाद कॉपी करने से पहले गो टू स्पेशल में यहीं पे आपको दिखेगा visual cells only and copy कीजिए एंड यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। नॉर्मल कॉपी पेस्ट करेंगे तो ब्लैंक data भी कॉपी पेस्ट हो जाएगा, जो अंदर का जो हिडन सॉरी हिडन data जो है वो भी कॉपी पेस्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन में अब यहाँ पे जो है वो क्या है कि जितने भी रेड कलर है उसको हमें कन्वर्ट करना है ग्रीन कलर। तो कंट्रोल जी नहीं कंट्रोल एफ होगा। कंट्रोल एफ मतलब कि यहाँ फाइंड, फाइंड जो होता है फाइंड। अब इसी में रिप्लेस पे आते हैं और आप देख सकते हैं कि यहाँ आपके सामने कलर करने का system है। अब मान लीजिए कि मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि कौन सा कलर है, तो मैं यहाँ पे चूज फ्रॉम सेल करूंगा तो ये इस, इसका पिक कर लेगा। अब मुझे क्या करना है, तो हमें ग्रीन करना है। तो फॉर्मेट पे गए, फिल पे गए और ग्रीन किए और फिर इसको रिप्लेस ऑल।
हो गया रिप्लेस। ओके, समझे? और दसवां का क्वेश्चन सर आपको खुद बनाना है। तो एक क्वेश्चन मैंने बताया तो ट्राई कीजिएगा आप लोग। एक मिनट दीजिए सर, एक मिनट। आवाज आ रही सर मेरी आपको? हेलो,
बोलिए सर, आ रहा है वॉइस।
ओके, सॉरी सर, मैं म्यूट हो गया था मेरा। तो मैं बोला था कि अब जो है टेस्ट के बाद हम अपने टॉपिक पे आते हैं और टॉपिक के ऊपर जो आप देख पा रहे हैं data, अब इस data को करेंगे एनालाइज। data handling पे आ चुके हैं हम, data एनालाइज करेंगे। तो बेसिकली पिवट टेबल तो लगाते ही हैं, इसके अलावा अगर आप लेटेस्ट Excel यूज करते हैं तो एक data एनालाइज नाम का आई ए आई आपको मिलेगा। जी हाँ, ये Microsoft द्वारा बनाया गया ए आई है जो कि data को एनालाइज करके आपके हिसाब से जो चाहिए वो दे देता है। बस ध्यान रखिएगा इसके लिए इंटरनेट होना चाहिए system में। जैसे इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने सबसे पहले आपके data को समझता है, समझने के बाद वो आपको पाँच सात आठ दस यहाँ पे देता है। अब कुछ लोग जो Excel जानते हैं, हम यूट्यूब पे इस तरह के वीडियो डालते हैं तो मुझे कमेंट करते हैं कि सर ये चीज तो पहले से फीचर था जो कि है रिकमेंडेड पिवट टेबल, ठीक है। पर रिकमेंडेड पिवट टेबल क्या था कि हमें इस पे रिकमेंड करता था कि ये रहा, ये रहा, ये रहा। अब इसमें मैं कुछ अपना नहीं डाल सकता था, ठीक है ना। ये जैसा दे दिया वो दे दिया, लेकिन एनालाइज के अंदर क्या है कि आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। एनालाइज ने आपको एनालाइज करके यहाँ दे दिया, बट मुझे यहाँ चाहिए कि, अ, स्टोर बाय टोटल क्वांटिटी, और भी पाई चार्ट के अंदर। तो यहाँ लिख देते हैं pie of store and total quantity, इस तरह के मैसेज हमने दे दिया और इस पे क्लिक किया, ये देखिए आपके सामने स्टोर, अच्छा स्टोर नहीं समझ पाया हूं, स्पेलिंग मिस्टेक थी, स्टोर, ये देखिए स्टोर बाय दिख गया आपको। तो इसने क्या किया कि स्टोर बाय क्वांटिटी का टोटल निकाला पिवट के थ्रू, उस पर पाई चार्ट लगा दी। इस पे क्लिक करते ही कहीं एक नई शीट पे देखेंगे कि उसकी पिवट टेबल और पिवट टेबल विथ फॉर्मेटिंग और इसके ऊपर आपको जो है यहाँ पे स्टोर बाय आपको पाई चार्ट का एक दे दिया।
समझे?
सर मेरे सर मेरे Excel में नहीं दिख रहा है ऑप्शन। लेटेस्ट है।
स्क्रीन नहीं दिख रहा है आपको?
नहीं मेरा Excel ओपन करा उसमें ये ऑप्शन नहीं दिख रहा है।
हाँ मैंने बोला लेटेस्ट सेक्शन, मैंने क्या बोला? लेटेस्ट सेक्शन।
लेटेस्ट लेटेस्ट का है सर।
जी जी जी
डाउन डाउनलोड करा उसमें नहीं दिख रहा है।
सर, मैंने आपको पहले बोला ना लेटेस्ट सेक्शन। पहले आपको पिवट में रिकमेंडेड पिवट दिखेगा, पहले वाले Excel में आप जाइए, आपके इंसर्ट में रिकमेंडेड पिवट दिखेगा, टेबल जो है आपको दिखेगा। बट नए वाले Excel के अंदर में एनालाइज data का नया फीचर आया है जो कि एआई की तरह काम करता है। अब ऐसे मान लीजिए मुझे एसओ बाई, मुझे product wise target and quantity का कंपेयरिंग चाहिए, ठीक है। तो हमने लिखा टारगेट, यहाँ आ भी जाता है कि target and quantity SO compare, यहाँ देखिए दिख गया। और यहाँ पे नीचे एक और ऑप्शन आ गया, आप देख सकते हैं इंडिविजुअल, देखिए ये नहीं ये सही है। अब यहाँ पे मैं करूं कॉलम चार्ट, ये आपका कॉलम चार्ट में आ गया। अब मैं यहाँ लिखता हूं line and column, line and column. ओ नहीं समझ पाया, लाइन कॉलम को समझ नहीं पाया। अच्छा मैं कंपेयर वर्ड हटा देता हूँ इसमें से, ब्रैकेट में रखता हूँ इसको लाइन कॉलम चार्ट। नहीं नहीं समझ पाया लाइन कॉलम चार्ट, दो चार्ट नहीं देगा। कॉलम, एक काम करता हूँ कॉलम वीएस लाइन, अब देखते हैं क्या आता है। तो इसने लाइन चार्ट दिखा दिया, ठीक है। इस तरह से यहाँ पे दे सकते हैं, अलग है, पिवट टेबल लग जाएगा। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है कि आखिर पिवट टेबल होता क्या है, ठीक है। चलिए पिवट टेबल के ऊपर आते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि हम कंपनी में जो रिपोर्ट्स बनाते हैं वो रिपोर्ट क्या होता है। अगर हम रिपोर्ट्स की परिभाषा दें, क्या बोलते हैं अपने किताबी लैंग्वेज में परिभाषा, अगर हम रिपोर्ट को परिभाषित करें तो क्या परिभाषा होगी?
हम बोल सकते हैं कि report is summary of the data, simple. Report is summary of the data. Data को हम समराइज करते हैं रिपोर्ट आपके, जैसे मान लीजिए मंथली रिपोर्ट हुआ तो हमने सेल्स को मंथली समराइज किया, हमारा ईयरली रिपोर्ट हुआ तो हमने सेल्स को ईयरली समराइज किया। बाकी और कैलकुलेशन लेकिन तो करते हैं, लेकिन बेस तो उसका समरी ही होता है ना। और data क्या होता है? data होता है क्लब ऑफ information, ठीक है, data को क्लब ऑफ information कहते हैं। अब ये चीज इसलिए बोला है कि कई कई सारे इंटरव्यू में पूछ देते हैं ना सर। तो हम पिवट टेबल का यूज करते हैं analyse the data, summarise the data and represent of the data. तो अगर हम ऐसा बोलें कि आपके office की 80% रिपोर्ट पिवट टेबल के थ्रू बनाई जा सकती है, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली उसमें यूज की जा सकती है, ये बात गलत नहीं होगा, ये बात सही होगा। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि आ, कैसे करें। सबसे पहले आप data को समझिए कि आपका data क्या है। data के ऊपर जो फील्ड का हेडिंग है वो हेडिंग होना चाहिए, क्योंकि पिवट टेबल हेडिंग के अकॉर्डिंग ही चलता है। उसके बाद इसके अंदर आपका data क्या है समझना चाहिए। सेल्स का data है कि किस रेट को किस स्टोर से किस सेल्स ऑफिसर ने कितनी क्वांटिटी बेची, किस रेट पे बेची, कितना अमाउंट जनरेट हुआ, कितना प्रॉफिट मार्जिन था हमारा, प्रॉफिट मार्जिन, कितना प्रॉफिट जनरेट हुआ, कौन सा प्रोडक्ट बेचा और उसको बेचने का टारगेट क्या दिया गया। अब data समझ लिए, अब आपको समझना है इसमें कि हमें चाहिए क्या, हमें चाहिए क्या। तो मुझे बस ये जानना चाहिए चाहता हूं कि किस आ, स्टोर, किस माने किस सेल्स ऑफिसर ने कितनी क्वांटिटी सेल की और कितना टारगेट था उसका, सिंपल। तो यहां हम क्या कर रहे हैं, पिवट टेबल पे क्लिक कर रहे हैं। पिवट टेबल पे क्लिक करते हैं, data सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं है, data ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर लेता है। हाँ, ब्लैंक रो नहीं होना चाहिए क्योंकि ये कंट्रोल ए के अकॉर्डिंग चलता है। देन ओके किया, ओके करते ही एक नई शीट पे आप देखिए आ गया। अब यहां हम स्टोर नहीं एसओ है, एसओ को उठाया। अब देखिए जितने भी आपके data पिवट के अंदर जितने भी आपके पिवट टेबल में ये हेडिंग्स थे, वो हेडिंग्स आपको यहाँ पे आ गए। अब आपको क्या करना है, इस हेडिंग्स उठा के इन चारों में कहीं पे ड्रॉप करना है, सिंपल। तो मुझे एसओ बाई चाहिए तो मैंने एसओ को लिया और यहाँ रो में ड्रॉप किया, तो देखिए जितने भी नाम थे वो नाम यहाँ पे आ चुके। अगर मैं कॉलम में भी ड्रॉप कर सकता था बट कॉलम वाइज आता, लेकिन कॉलम वाइज सही नहीं होता, इसलिए मैं रो में लेके आया। उसके बाद मेरी जो क्वांटिटी है, क्वांटिटी मुझे टोटल चाहिए। जिस अब ये फिक्स है कि जिस फील्ड में आपको टोटलिंग करना है, मतलब कैलकुलेट करना है, वो फील्ड हमेशा वैल्यू वाले सेक्शन में जाएगा। और मुझे एमआरपी भी इस पे चाहिए, प्रॉफिट भी चाहिए, तो प्रॉफिट भी हमने वहां पे डाल दिया। प्रॉफिट नहीं, सॉरी टारगेट नहीं चाहिए, टारगेट चाहिए, टारगेट यहाँ पे डाल, टारगेट डाल दिया। अब इसको यहाँ हमने सिंपली क्या करना है, नॉर्मली जो फॉर्मेटिंग करते हैं तो फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। उसके अलावा हम यहाँ डिजाइन में जाके बने बनाए बहुत सारे फॉर्मेट्स है, ये भी आप ले सकते हैं। ये जो फील्ड है ये भी आप कर सकते हैं, इसको भी रिनेम कर सकते हैं कि एसओ नेम, यहाँ पे हम टोटल सेल्स और यहाँ पे टारगेट, स्पेस दे दीजिए, कोई टारगेट नाम का फील्ड ऑलरेडी है, ये कर दीजिए। अब इसके ऊपर अगर कोई विजुअलाइजेशन, जैसे कि मुझे चार्ट चाहिए तो मैं यहाँ से एक चार्ट ले लिया, या कॉम्बो चार्ट चाहिए तो यहाँ से आप कॉम्बो चार्ट भी ले सकते हैं और इसको बड़ा कर लीजिए। अब इस कॉम्बो चार्ट के ऊपर भी डिजाइन में बहुत सारे फॉर्मेट्स हैं, वो फॉर्मेट आप यहाँ से चूज कर लीजिए, जो भी फॉर्मेट आपको सुटेबल लगता है कि हाँ मुझे ये अच्छा लग रहा है। अब यहाँ पे इसका रिपोर्ट या जो भी नाम देना दे दीजिए और जिसको भेजना भेज दीजिए। मैं बॉस ने आपको बोला कि बताओ कि हमारा जो data है मंथ, जिस मंथ का, उस मंथ के उस मंथ में किसने कितना सेल किया और कितना टारगेट था उसका। तो यहाँ पे हम सिंपली देख पा रहे हैं कि पूजा का लाइन चार्ट से ऊपर है, मतलब इसने टारगेट अचीव किया। मोहन जो है टारगेट के आसपास था, इंदर भी टारगेट के आसपास था, ये आपका रवि हो गया, ये आपका टीना हो गया जिन्होंने टारगेट अचीव नहीं किया, कुणाल हो गया टारगेट अचीव नहीं किया। ठीक है, क्लियर क्लियरली समझ में आ रहा है। अब इसको किसी को भेजना है तो आप पूरा का पूरा फाइल भेज सकते हैं, बट ध्यान रखिएगा फाइल के साथ तो data चला जाएगा। तो आप क्या करेंगे कि राइट क्लिक करके इसको कर देंगे move and copy, create copy करके आप न्यू वर्कबुक में ओके करके भेज दीजिए। अब इस फाइल ये भेज दीजिए किसी को सेव करके, तो सिर्फ पिवट जाएगा, या कॉपी करके वैल्यू पेस्ट भी कर सकते हैं आप। हाँ, तो पिवट आप बोलेंगे सर इसके साथ data भी जाएगा, हाँ data जाएगा, लेकिन data सीट पे नहीं जाएगा, पिवट के अंदर जाएगा। जब इस पे डबल क्लिक करेंगे हम इसके टोटल पे या किसी चीज पे, तो एक नई शीट में पूरा data कॉपी पेस्ट करके हमको दे देगा। ठीक है, अब इसको आगे जानने के लिए थोड़ी सी आपको इस पे हाँ आपको प्रैक्टिस करना होगा। तो ये जो data है, ये data हम आपको दे रहे हैं, ठीक है, हाँ, ये data आपको हम भेज रहे हैं।
अब आपको क्या करना है, इस पे आठ दस बीस आप जो है पिवट लगाइए, थोड़ा सा पिवट को छेड़छाड़ कीजिए, फिर हम कल आपके साथ पिवट को अच्छे ढंग से पढ़ाएंगे, ठीक है। आज पढ़ाता लेकिन आज मात्र तीन लोग ही आए हैं।